हेलो फ्रेंड्स, मैं से डॉक्टर जेतेंदर सिंग, आज मैं अपने इस मेडिकल पार्ट साला चैनल पर दोस्तों जो अपने पहला वीडियो रिकॉर्ड करा था, जो अपन ग्राम पॉजिटिव बेक्टिरिया कौन से इन्फेक्शन करते हैं और उनके लिए कौन सी जो एंट इन्फेक्शन करते हैं इनका पॉर्टल ऑफ इंट्री क्या है और इनके लिए क्या स्पेसिफिक एंटिवाइटिक है इसके लिए दोस्तों आज वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो लेट्स स्टार्ट सबसे पहले अपन लर्न करेंगे ग्राम नेगिटिव बेक्टिरिया तो अब आपको समझ में खुदी आगया होगा दोस्तों कब होता है ड्यू टू लेक ऑफ हाईजीन पेसेंट हाईजीन नहीं रखेगा और फिको ओरल रूट के थुरू यह जो बेक्टिरिया है ग्राम नेगिटिव बेक्टिरिया उसके अंदर जाएंगे तो आपको खुदी समझ में आ रहा होगा दोस्तों गंदा पानी जो भी है फिको ओरल रूट अपने को मेंलिक यूरो जेनाइटल इंफेक्शन करेगा दोस्तों किसी भी पेसेंट के अगर यूरो जेनाइटल इंफेक्शन है जी आईटी इंफेक्शन है तो अपने को क्या वो करना है गैस करना है कि भाई पेसेंट को ग्राम नेगिटिव बेक्टिरिया से इंफेक्शन है तो दोस्तों ग्राम नेगेटिव इंफेक्षन में सबसे जो common है वो आप जानते हैं यूरोजनाइटल इंफेक्षन में कौन सा यू टी यू टी यू करेगा अगर किसी पेशेंट को यू टी यह तो most probably case कौज क्या है ग्राम नेगेटिव बेक्टिरिया है दूसरा दोस्तो जो यू टी यह ह कि अबर आपको पता है यह चीज्ज आपके पेशेंट आएगे यू टी के पेशेंट फी मेल में बहुत रिकरेंट होता यह क्यों क्योंकि दोस्तों जो फी मेल का итесь कि उरेथरा है उसकी जो इन्थ है बहुत स्वाल होती है औल्मस्ट प्फोर सांटिमीटर होता है फी ग्राम नेगेटिब बैक्टिरिया की वरेसे होता है। तो ग्राम नेगेटिब बैक्टिरिया को दोस्तों हम पढ़ रहे थे, यह कैसे ट्रांस्मीट होते हैं? जूटू फीको औरल रूट की तुरू कब होते हैं डूटू लेक ओफ हाईजीन अगर पेशेंट हाईजीन मेंटेन नहीं करता है तब यह दोस्तों करते हैं इसलिए हमारे देश में ज्यादा कॉमन क्या है हमारे देश में इतना हाईजीन को मेंटेन करते नहीं है लोग तो हम हमारे देश्ट में सबसे ज्यादा कौन से बैक्टरिया से होता है ग्राम नेगेटिव बैक्टरिया यूटी बहुत कॉमन होता है यूरो जैनाइटल ट्रेक्ट इंफेक्शन करते हैं इसलिए यूटी आइए मोर कॉमन फीमेल होता है ड्यू टू शॉर्ट एन इस्टेट तो जीएट इंफेक्शन हो सकता है हेपेटो बिलियरी ट्रेक्ट इंफेक्शन हो सकता है डाइरिया हो सकता है कॉलाइटिस हो सकता है दूसरा ब्लड ब्रेन बेरियर के क्रोस कर जाए अगर ये तो ब्लड इस्ट्रीम के थूरू दोस्तों ब्रेन में तो कोई भी बैक्टरि बैक्टिरिया के थरू होता है, अब एक क्कॉस्चन आता है, क्या Gram Negative Bacteria skin infection कर सकता है? या क्या Gram Negative Bacteria ENT infection कर सकता है? दोस्तों जैसा मैंने बताया, exception हर जगे हैं, बहुती रेरली ये Skin Infection या ENT infection कर सकता है, लेकिन 80% केस में Skin Infection और ENT infection gram positive Bacteria से होगा, और GIT या Eurogenital tract infection Gram-negative bacteria से होगा यह आपको Mid où ध्यान zaj्व दूसरा दोस्तों क्या जो gram negative bacteria है अपने छेस्ट में जा सकता है दोस्तो gram negative bacteria जिसे आपने पढ़ यह जाता है क्लैबसेल नीमोनिया हो जाता है जिसा मैंने बताया ENT infection नहीं करता है चेस्ट में जाने के लिए वो बना भी नहीं था एक्चुली लेकिन फिर भी कई बार आपने देखा हुगा लेकिन अपके लिए प्रेश्ट करना हम डॉक्टर्स और जो मेडिकल स्टाफ है उन्होंने सिखाया भगवान ने उसको इस इसाफ से नहीं बनाया था लेकिन अब कैसे सिखाया है आप देखते हो जनरली आपने भी प्रेक्टिस करी होगी या देखा होगा अब कभी इमर्जेंसी में देखते हैं बहुत कॉमन ली यह चीज बहुत ही कॉमन है अपने जो गवर्मेंट ऑस्पीटल सेट अप है उनमें बहुत कॉमन होता हुटा है यह कोई पेशन आया उसको सक्सं करना है अब सक्सं करने के लिए जो उसका आगे का सक्संपाइप है उसको लाना पड़ता है खरीद के मार्केट से वह बोलते हैं मरीज बोलता है कि साफ हम नहीं लाएंगे तो डॉक्टर या जो भी वान नर्सिंग स्टाफ होते हैं वह क्या करते हैं एक वहां उल्लेडी सक्षन का निकाल के फैंकते तो है नहीं सक्षन मसीन का लटका रहता है उसको उठाते हैं और पेशेंट का सक्षन करते हैं अब उस पेशेंट को वह लड़ी कितना जब जिसको सक्षन हो रहा है वह उसको सक्षन करके उसको सेट करके भेजते हैं फिर उस पाइप को वहीं टांग देते हैं अब क्या होता है वह गिर भी जाता है काई बार नीचे गिल गया साब फिर उठा के टांग देते हैं और अचानक से सेम सिच्वेशन कभी फिर से इमर्जेंसी पेसेंट आ गया उसको बोला सरी आएगा मार्केट से लाना पड़ेगा आपको मरीज के टेनिन बोलते नहीं हम तो नहीं लाएंगे 500 रुपे का आता है महेंगा आता है त तो फिर से उसका सक्षन उसी पाइप से करेगा तो ऐसे करने से दोस्तों जो सीरियस बेक्टिरिया था जो उसको मानलों निमोनिया था तभी अपन सक्षन कर रहे थे क्लैबसेला निमोनिया था सीधा किसमें गया दूसरे वाले पेसेंट में चला गया इतना सीरियस इंफेक हम खुद इसको क्रियेट कर रहे हैं हम थोड़ी सी उसकी बज़े से अब वो सेट आप या जो भी हमारे है उसे आप से में ज्यादा में नहीं बोल सकता है बट ऐसा होता है यह मैं बोल सकता हूं तो इस तरह से हम कई infection को खुद क्रियेट करते हैं और कई बड़े बड़े बैक्टिरिया हम खुद जनरेट करते हैं जैसे मर्सा वर्सा करा अब जैसे यह कलेवसेला निमोनिया हमने उसको चेस्ट में जाना सिखाया ग्राम नेगेटिव बैक्टिरिया इसका काम नहीं था अब इसका ट्रीटमेंट क्या है तो दोस्तों ग्राम नेगेटिव बैक्टिरिया के लिए जो हमारे पास जो सबसे कॉमनली दबाई है वह है अमाइनो ग्लाइकोसाइड्स अमाइनो ग्लाइकोसाइड्स अब जानते हो आप अमिकासिन और जैंटामाइसिन यह दो इन्जेक सब लगाते हैं इनको आज ग्लगेटरिया यह दोस्तों ग्राम नेगेटिव बैक्टिरिया के लिए लेकिन इनका एक ही दोस्तों ड्रॉबैक इनका drawback यह है कि यह केवल आई भी दी जाती है इनका कोई tablet form में नहीं आता तो दोस्तो ऐसी दवाई फिर gram नाविक्टिरिया अगर किसी को है किसी को UTI है ऐसा नहीं है कि उसको भरती करके अपन इंजेक्शन लगाते रहेंगे तो अपने को ऐसी दवाई भी खोजनी पड़े इस यह सारे मौक्स लोक शाष रोख षाषので जिनको अपन वोलते है यह तो यह सेकंड बेस्ट रघ होती है ग्राम नेगेटेब बैक्टिरिया के लिए कि दौ yes कि दोस्तों जैसे आपने मैंने अब या एंडित पर बहुत सारे सेपरेट एंडिए कि पर भी वीडियो रिक बढ़ता जाता है means जो फर्सट जनरेशन से फेलो स्पोर रएंव ग्राम पॉजिटिव बैक्ति टिरिया के ज्यादा एफेक्टिव हैं और जो घ्रिख्टृर्ड जनरेशन और फॉर्थ जनरेशन के जो सिफेलो इस पर रहने वह ग्राम नेगेटिव बैक्तिरिया के लिए ज जो भी है रिसर्च हुआ तो इनकी भी जो जैसे से जन्रेशन भढ़ती गई वैसे वैसे इनका systemic effect भढ़ता गया मतलब जब नौरफ्लोक्सेसिन आई तो केवल डाइडिया में अच्छा का मुदकर कर दियरियक को करती फिवर को अपर ले घर को करती को करती सिस्टेमिक और साथ में चैस्ट को कबर कर लेती किनका सिस्टेमिक अफिक्ट भड़ दोस्तों जो मैं बता रहा था आपको ग्राम नेगेटिट बैक्टिरिया के लिए फिर्सट तो इस्ट क्या है अमीकासिन और जेंटामाइसिन यह अमाइनोग्लाइकोसाइड से 500 मिलीग्राम बीडी देते हैं बट इनका केवल क्या है केन वी गिवन आई वी ओनली वो पीडी में नहीं दी जा सकती इसलिए फिलूरो कुलो नॉन्स इसकी चार जनरेशन आई जैसे जैसे फिलूरो कुलोंड लॉन्स की जनरेशन बढ़ती गई वैसे वैसे उनका सिस्टेमिक एफेक्ट बढ़ता गया नौर फॉलोक्सासिन केवल डाहरीया में देते थे कितना देते हैं 400 मिलीग्राम बीडी देते हैं इसकी सिस्टेमिक सिम्टम अगर साथ में तो फॉलोक्स देत दो गयेटी फलोक्साशन पार फलोक्साशन ओपने को उने इसके बारे में ज्यादा नहीं बताऊँ हूँ आगे इनको पढ़ेंगे को और नेक्ष्ट दोस्तों जैसा मैंने बताया उसमें मर्शा और वर्षव थी इसमें भी दोस्तों gram-negative बैक्टिरिяжा में भी रिजिस्टेंट बैक्टिरिया हैं तो कौन-कौन इसमें दो हैं mdr-gram-negative जैसे नामसिस में बारा है multi drug resistant gram negative bacteria और दूसरा जो है वो है ESBL extended spectrum beta lactam जो है bacteria तो दोस्तों अब इनको भी अपने को treat तो करना ही है तो इसके लिए क्या treatment है वो अभी आपको याद रखना है अगर कोई patient multi drug resistant gram negative bacteria है उसको आपको लग रहा है तो दोस्तों अपने को इसको जो 3rd generation और 4th generation जैसा मैंने बताया जनरेशन बढ़ती गई गराम negative coverage उनका अच्छा होता है तो 3rd generation 4th generation 4th generation में सेफ पी रोम या सेफ ट्रियक्सों या सेफो पैराजोन जो 3rd generation सेफेलो इसपोरेन है ये दोस्तों इनके लिए drug of choice है ये देने को दूसरा इनसे अगर कवर नहीं हो अपने को नॉर्मल यूटी आई में नहीं देना है लोग इसको नॉर्मल यूटी आई में भी पेपरसलीन टेजोवेक्टम ठोग रहे हैं वह इस भी आये पेपरसली इससे ठीक हो जाएगा ओब्यसली क्योंकि ग्राम negative को भी coverage करता है लेकिन दोस्तों अगर कभी खुद ग् वह महींने कम्यूसली में सोचना चाहिए कि अगर हम ऐसा करें गे तो आगे हमारे कम्यूनिट्री को दिक्कत होगी हमको itself वी दिकत होगी दोस्तों क stell तो ट्यक्स्ट पेशन और बारे में दोस्तों मैं बता रहा था इसका श्लो आई-वी इंफ्यूजन यह बात बीकम जन्रल प्रेक्टिस जानते हैं हो देखते लेकिन दोस्तो इसका स्लो आईवी इंफ्यूजन देते हैं चार घंटे में देना चाहिए तब इसका जो एफेक्ट आता है जो ओरिजिनल एफेक्ट इसका आना चाहिए जितना इसकी एफिकेसी वो तभी आती है लेकिन अपने इसा तो करते नहीं है अपन तो सीधे बोतल लटकाई और उसी में ज्यादा ज्यादा गोई 100 ml में डाल देगा इसको 100 ml में डाल गे चड़ा दिया पांच मेंट में 10 में 10 में चड़ने बाद तो इसका ओरिजिनल एफेक्ट नहीं आता है दोस्तो दूसरा इसको 8 तो 12 वावरली देते हैं अगर क्रियेटिन क्लेरेंस कम है पेसेंट का नेफ्रोटोक्सिक है यह तीस से कम है तो दोस्तो इसको हाफ डोज में देते हैं या फिर अल्टरनेट डेट देते हैं यह आपको ध्यान रखना है तो मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट है थर्ड जनरेश पेसेंट में जो हुस्पिटलाइप पेसेंट है उसमें अपन दे रहे हैं जनर्र प्रेक्टिस में यह आपको नहीं देना चाहिए एसबील एक्स्टेंडेड इस्पेक्ट्रम बीटा लेक्ट्रम अगर किसी को एंटिवाइट वह है इस यह अल्मोस्ट अमर है यह मरता नही है आई वी फोस्फोमाइसें या टिगे साइकलिन दोस्तों यह तीन चार ही गिनी चुनी दवाई है जो इस बैक्टिरिया को मार सकती है अगर इनसे इनका रेजिस्टेंट हो गया तो पेसेंट को जाना पड़ेगा तो दोस्तों पहले जब कभी अपन मेरोपनेम देते थे पहले जब- calculator मेरोपनेम लिखता था कोई-surgeon रेक्ता था रहक है कमैटि थी अपने अपने प्रोंड छला जाता था ईंफेक्शन नहीं किसी लगा कि इसको मेरोपनेम देना है लेकिन दोस्तों आज की स्थिति अलग है आज क्या होता है मेडिकल वाले को ही बोल दो वह देदेगा आपको मेरे पेने में जनरली एमर आते हैं डॉक्टरों को पास बता के चला है साब फैरो पेने में से बहुत अच्छा यूटी में मिलता है वो डॉक्टर लिखना है स्टा अपनी वाला बता गया और तो फिर दिक्कत ही क्या अच्छा काम करेगा उसने बता दिया बट ऐसा दोस्तों नहीं करना चाहिए यह गलत प्रेक्टिस है जो हायर एंटिवाइटिक है वो हॉस्पिटर सेटप में ही यूज होने चाहिए अपने को हमेशा बेसिक होता है जनरली अपने प्रेक्टिस में क्या होता है अपने जनरल प्रेक्टिस में यह होता है कि पड़ोसी की तो एक दिन में सही हो जाते हैं उमारे मरीज तो चार दिन दबाई खाने के बाद से नहीं होते है तो पड़ोसी कर क्या रहा है एक डाइना पार लगा रहा रहा चुप्चाइब के लिए सही होगा लेकिन दोस्तो आप पेसेट को समझा ओ दो तीन दिन लगएगे ठीक इ स्टार्ट कर रहे हैं लाहिए नहीं करना हूं दोस्तो एपनीय ज्यादा चले है यह नहीं चले है और अब दोस्तों यह अपन ने पढ़ा ग्राम नेगेटिफ अब के बारे में सबसे खतरनाक है दोस्तों वे स्य्व्डोमोनास के बारे में क्ल्छ renew जो iamյा न्शेश मिय्स पेसेंटहीं उन में ज्यादा infection करता है शूडो मोनास का infection बहुत ही खतरनाक होता है दोस्तों जो surgery after surgery chemotherapy या डाइलेसिस है उसके बाद अगर किसी patient को infection हो रहा है ग्राम नेगिटिव तो दोस्तों उसको chances है स्यूडो मोनास से infection होने से स्यूडो मोनास का अगर किसी को infection है दोस्तों तो कम से कम दो antibiotic एक साथ देते हैं उसको कौन-कौन से दोस्तों बीटा लेक्टम पिरासलीन सेफटाजीटीम सेफिपीम इमीपी पीनम या एजिट्रिनेम इन में से कोई एक antibiotic साथ में उसको अमाइनोग स्यूडो मोनास के ट्रीटमेंट के लिए क्या देना है एक अपन बीटा लेक्टम एंटिवाइटिक देंगे और साथ में या तो अमाइनोगलाइकोसाइड देंगे या फ्लूरोकिनोलोंस देंगे और यह बहुत ही इम्मुन कंप्रोमाइज जो पेसेंट होते हैं जिनको की अब नेगेटिय घ्रां कावर कर नार्मल और सारा का fishing हैतें सब्सक्राइनन इसी Перक an इनट्रिय करते हैं और उसके बाल तो इपना पना है वो है जैसा मैंने बताया यह anomalous हैं यह बैक्टिरिया के परवार से तो हैं बट यह ना तो बैक्टिरिया जैसे दिखते हैं नहीं बैक्टिरिया जैसी हरकत करते हैं बट यह infection करते हैं दोस्तों दूसरा चीज जो अपने को एक वर्ड याद रखना है जो आज की इस एटिपिकल बैक्टिरिया की क्लास के बाद जो आपको जीवन भर याद रखना है जो एटिपिकल बैक्टिरिया हैं वो ग्राम पॉजिटिव बैक्टिरिया जैसे infection करते हैं उनका भी वो ही पोर्टल आफ in theory है जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टिरिया का है इतना ऐस दोस्तो आपको जानता है यह आप जानते हो ग्राम पॉजिटिव कौह से इन्फेक्शन करते हैं या इन्फेक्शन करते हैं या इसके इन्फेक्शन करते हैं तो यह जो एटिपीकल बैक्टिरिया है एटिपीकल कौन-कौन से माइको प्लाज्मा क्लेम आइडिया रिकेट्सिया लिजियो नेला यह सारे इसके इन्फेक्शन करते हैं दोस्तों यह बस इतना सा आपको याद रखना है तो ये टिपिकल बैक्टिरिया क्या हैं एनोमलस हैं बैक्टिरिया के परिवार से तो हैं बट ये ना तो बैक्टिरिया जैसे दिखते हैं ना ही बैक्टिरिया जैसी हरकत करते हैं बट ये इंफेक्शन करते हैं लाइक कौन-कौन से ये टिपीकल बेक्टिरिय होते हैं, माइको प्लाज्मा, क्लेम आईडिया, अजिकेट्सिया, लिजियो नेला, ये बेक्टिरिया बिल्कुल ग्राम पॉजिटिव की तरह एंफेक्टिरिया करते हैं, मतलब इनका पॉटरल इंट्री सेम है जो ग्राम पॉजिटिव का है, जो आप जानते हो, या तो इसकिन, या एंटी, चेस्ट या ब्रेन इंफेक्शन ये कर सकते हैं, दोस्तों इनका ट्रीट्मेंट की अगर आपन बात करें, हैं मेक्रोलाइड, तो ड्रग ऑफ चोईस एटिपिकल बेक्टिरिया के लिए क्या है, मेक्रोलाइड हैं, और दूसरा टेट्रा साइक्लिन, तो जितने भी डॉक्सी साइक्लिन ये ये इनक्स्ट एंटिवाइटिक अगर देना तो ये दे सकते हैं, ये टीपिकल बेक्टिरिया के लिए दो ही एंटिवाइटिक होते हैं एक तो मैक्रोलाइड जिसमें एजी क्लेट्रो या टोब्रमाइशन कितना देते हैं सब जानते हो 500 मिलीग्राम की ओडी डोज होती है ठीडेज देते हैं क्यों क्योंकि इसकी टी हाफ लॉंग होता है यह जाके जो अपने लंक्स के मैक्रोफेज हैं उनके डवलूबीसी उनमें जाके खट्टी हो जाती है और साथ दिन तक काम करते हैं तो तीन द दोस्तों अगर किसी पेशेंट को जैसा मैंने अभी बताया ग्राम पॉजिटिव और ग्राम सौरी एटीपिकल बैक्टिरिया का पोर्टल ऑफ इंट्री सेम है अगर कोई पेशेंट को फेरेंजाइटिस है या किसी को और थोड़ा सा निमोनाइटिस है ठीक नहीं हो रहा त दोस्तों आप कॉम्बिनेशन में ऐसी दव ऐसी एंटिवाइटिक दो जो दोनों पर वर्क करें तो आप उसको अगर एजित्रो दे देंगे तो उसका बहुत अच्छा रजल्ट आएगा मतलब आल्मोस्ट पेशेंट ठीक हो जाएगा तो अपने को पेपेरासिलीन टेजो तो एक्टम ठोक रहें बिना मतलब के उससे इतना फायदा नहीं आएगा जितना एक सिंपल अमोस्ट या एक एज़ित्रो खा के आ जाएगा क्योंकि जितने भी अपने एटिपीकल बैक्टिरिया उनको एजित्रों कबर कर लेगा या फिर अपने नॉर्मली देखा है जब पर बीडिक कोई भी पेसेंट आता है एटिपीकल टाइप का उसको लग रहा है कि हमें पता नहीं इसको रहे हैं या कुछ भी हो रहा है जितने भी एटिपीकल तो उसमें डॉक्सी साइकलिन ड्रग ऑफ चोईस होती है दोस्तों क्योंकि एटिपीकल बैक्टिरिया में पहले बताया था जैसा यह घर का भेदी लंका डाय मतलब यह हमारे सरीर में ही रहते हैं लेकिन जैसे इनको मौका मिल जाता है इंफेक्शन कर देते हैं जैसे किसी ने अगर दांत उखडवाया नॉर्मल उसने दांत का आर्शीटी कराया या दांत निकल वाया अपना तो द उनको मौका मिल गया एमुनिटी कम है और थोड़ा इंफेक्शन की जगे मिल गई तो इनको तुरंध इंफेक्शन कर दिया दम्स फूल गया तो यह कौन से है एनारोबिक बैक्टिरिया दूसरा गट फिलोरा में हमारे जानते हो नॉर्मल कमेंशियल बैक्टिरिया रहते है अगर हमारी गट ठीक है उनके कॉंट्रेक्शन हो रहे हैं बढ़िया इंटेस्टाइन चल रही है तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर पेसेंट को इंटेस्टाइनल ऑफ्स्ट्रक्शन हो जाए तो यह जो नॉर्मल का गट फिलो रहा है यह एकदम से गट को पूरा इंफेक्शन कर देते हैं तो यह क्या है एन अरॉबिक बैक्टिरिया जो इनको देख लो दोस्तों जैसा मैंने बताया मैंने लिखा भी है यहां इसलिए कि आप भी इसको याद रख पाएं इसका स्क्रीन सोट ले सकते हैं एन अरॉबिक बैक्टिरिया लाइक घरका वेदी लंकाड है सबके शरीर में बैते हैं जैसे ही इनको मौका मिलता है इंफेक्शन कर देते हैं औरल फिलोरा दांत का ट्र क्लॉस्टिडियम रहता है बॉटिलीनियम कर सकता है यह डिफीशेल क्लॉस्टिडियम यह दोनों अपने इंफेक्शन कर देते हैं रोविटेला यह बाकी अधर बैक्टिरिया जिनके नाम भी नहीं सुनें अनकॉमन बैक्टिया लाइक पेप्टो इस्ट्रॉप्टो को कस अब जो हमारा मैन काम हैं हमें कौन सी एंटिवाइटिक दोस्तो ग्राम सौरी एनारोविक बैक्टिरिया में देनी हैं तो दोस्तो दो चीजें आपको याद रखनी है एक तो मेट्रोनिडाजोल और दूसरा क्लिंडामाइसन यह दो दवाईया हैं जो कि ग्राम सौरी एनारोविक बैक्टिरिया में काम करती हैं कलिंडामाइसन अगर किसी को एबब डाइफ्राम अपने डाइफ्राम से उपर इंफेक्शन है तो कौन सा देना है कलिंडामाइसन और अगर डाइफ्राम से बिलो डाइफ्राम है तो अपने को मेट्रोजिल देनी हैं दोस् की यह अगर आई भी दे रहे हैं तो 600 ग्राम डारेक्ट एट आर लिए इसको देते हैं क्लिंडा मैसिन क्यों देते हैं दोस्तों विकॉज जो मेट्रो ने डाजोल है वह एक्टिनो मैसी यह माइक्रो एरोफिलेक्ट जो इस्टेप्टो को काई है उनके अगेंस्ट वर्क नही क्लिंडा मैसिन कैसे वर्क करती है यह अपने 50S राइवोसों की जो सब यूनिट है दोस्तों उसको इनिवीट करती है और फाइनली प्रोटीन सिंथेसिस को इनिवीट कर देती है हमारे अगर किसी के हुमन वाइट काबून ने किसी को किसी इनसान ने काट लिया उसके बाद इसको अगर इन्फ्लेम्म होड़ाए टो दोस्तों क्लिंडामइशन ड्रstar डक श्यूश को यृद रखना है तो पहला अब दाइफ्राम है तो गणอंड देंगे लेकिन दोस्तों अगर विलो डाइफ्राम है तो कौन सी दवाई देंगे मैट्रोजल देंगे मैट्रोजल का सब जानते हैं 400 mg TDS oral IV दोनों दे सकते हैं पोस्ट एब्डोमिनल सर्जरी एक मेट्रोजिल जरूर देते हैं क्योंकि जैसा मैंने अभी बताया कि क्यों कर देते हैं वह जो क्लिंडामाइस्ञ नहीं मारती है तो अगर अगर कोई विलो डायो ही जादा इंफेक्शन होने के चांस हैं तो वह याद रखना है अगर नीचे है बिलो डाई फराम मैं यस तो मेट्रोजिल देनी है मेट्रोजिल क्लिंडामाइसिन कवर्स MRSA and also have anti-toxin effect कलॉस्टिटिडियम को भी ये मार देती है तो ये बहुत important दबाई हैं दोस्तों इसलिए इनको अपन यूज कर सकते हैं तो दोस्तों आज का जो हमारा lecture था उसका जो परपज था ये था कि जो हम anti-biotic हैं उनका judicious use करें judicious use अगर नहीं करेंगे दोस्तों तो हमारे आप उल्टा सोचिए कोई अगर मान लोग कोई patient है और जो अलड़ी resistant bacteria का infection लेके आपके पास आया है और गलती से वो infection आपके थुरू आपके बच्चे को हो जाता है तो वो आपको कैसा लगेगा आप एक छोटी सी बीमारी जो इसको होगी कफ खांसी होगा जो की bacteria से resistant एकलेव से इला मान लो उसको हो गया तो आप उसको सीधा hospital करके ICU में एडमिट करना पड़ेगा तो दोस्तो हम लोग भी खुद कभी जीवन में बाद में बुड़े होंगे तो हमें भी infection होंगे तो दोस्तो ये सब सोच के अपने को judicious यूज़ करना चाहिए antibiotic का ऐसे नहीं कि patient सीधा आया आपके पास सीधा पर पेरा से लीनिया मेरोपे नेम लगा दो पेसेंट सेम डे सही हो जाएगा दोस्तो वो सेम डे सही हो जाएगा हो सकता है हो जाए लेकिन हमारी community को हम कितना harm पहुचा रहे है में सा इस चीज़ पर अपने को focus लखना चाहिए कि हमें कोई भी ऐसा work नहीं करना चाहिए जो कि हमारी पूरे community को मतलब harmful आपको पेसेंट को थोड़ा पेसेंट को भी थोड़ा समझाना चाहिए उसको भी aware करना चाहिए कि ज़्यादा unjudicious या heavy antibiotic नहीं लेना चाहिए इससे आपको resistant हो सकता है फिर आप कभी किसी दूसरे antibiotic से ठीक नहीं होंगे इस तरह से आप पेसेंट को भी educate करना चाहिए thank you दोस्तो तो ये दो जो lecture थे आपको कैसे लगे दोस्तो आप मेरे को comment box में message लिखके बताएं आप लोग comment लिखते हो तो मेरा motivation होता है उससे और उसी से अच्छा लगता है कि और अपन अच्छे video बना पाई बाकी हो सकता है कुछ मैं इस वीडियो में गलत भी बोल दिया हूँ कई बार अपन बोलते कुछ हैं दिमाग में कुछ होता है मुह से कुछ हो जाता निकल जाता है तो दोस्तो उसके लिए आप लोग करना है कर आगे में और ध्यान रखोंगा और अच्छे वीडियो बनाऊंगा थेंक्यू